अस्सलाम वालेकुम, Cooking with seema khan। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार से pulao की रेसिपी। इसमें ना दही जाएगा, ना टमाटर, ना प्याज, फिर भी ये pulao इतनी आसानी से इतना मज़े का बनेगा कि खाने वाले का पेट तो भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा। इतने मज़े का ये pulao बनके तैयार होता है, वो भी थोड़े से मसालों में, और जायका इसका लाजवाब। रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक का बटन दबाना नहीं भूलना, और चैनल को जिन्होंने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया, हर आसान रेसिपी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने गैस पे एक पतीली रख दी थी, इसमें एक कप हमने ऑयल डाल दिया। हमने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो गया तो इसमें वन टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। अब अदरक लहसुन को हमने कुछ सेकंड के लिए फ्राई करना है, हमें अदरक लहसुन को लाल नहीं करना है। अब इसमें हमने 300 ग्राम बोनलेस चिकन के छोटे छोटे क्यूब करके डाल दिए काट के, ज़्यादा बड़े साइज़ के क्यूब मत रखिएगा। अब इसे हमें तब तक फ्राई करना है जब तक चिकन अच्छी तरीके से कलर चेंज नहीं कर देता। अब दो से तीन मिनट के बाद हमने इसे बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया, चिकन ने अपना कलर बदल दिया है। तो इसमें हमने पांच हरी मिर्च तेज़ वाली थी, थोड़े बड़े साइज़ की थी, इसे पीस के डाल दिया है। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं तो मिर्च को आप बढ़ा सकते हैं। अब हमने तमाम चीज़ों को दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया। अब इसमें हमने सौ ग्राम पत्ता गोभी को काट के डाल दिया है। बहुत ज़्यादा मोटा मोटा काट के मत डालिएगा, बारीक चॉप करके डालिएगा, जिस तरीके से हमने काटा है उसी तरीके से। और एक गाजर को हमने सौ ग्राम के करीब काट दिया चौकोर में, इसे डाल देंगे। और एक शिमला मिर्च को हमने बड़ी साइज़ की चॉप करके डाल दिया है। और एक कप हमने हरे मटर को डाल दिया है। अब तमाम सब्ज़ी को डालने के बाद अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है और सब्ज़ी को हमने तीन से चार मिनट के लिए तेज़ आंच पे फ्राई कर लेना है ताकि सब्ज़ी का कच्चापन थोड़ा सा दूर हो जाए। अब तीन से चार मिनट के बाद हमने वन टीस्पून भर के काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है और दो टेबल स्पून भर के इसमें हमने डार्क सोया सॉस डाल दिया है। अब इसमें हमने वन टेबल स्पून भर के ग्रीन चिली सॉस डाला है और वन टीस्पून हमने सफ़ेद सिरका डाला है, वाइट विनेगर। सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आप लाइट सोया सॉस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो तीन टेबल स्पून डाल दें। हमने डार्क सोया सॉस का इस्तेमाल किया है तो हमने दो टेबल स्पून डाला है और दो मैगी क्यूब डाल देंगे। आप चाहे तो वेज डाल दें, चाहे तो चिकन डाल दें, हमने वेज का इस्तेमाल किया है।
अब सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है एक से दो मिनट के लिए। अब इसमें हमने चार कप चावल को धो के हमने छान के पंद्रह मिनट के लिए रख दिया था। चावल को हमने भिगा के नहीं रखा था, खाली धो के छान के रखा था। अब चावल को डाल के इसे हमने चार से पाँच मिनट के लिए अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। इससे ऐसा करने से हमारे चावल बहुत खिले खिले बनेंगे और साइड में हमने पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। हमने मेजरिंग कप से चार कप चावल लिया है तो चार कप चावल का इस्तेमाल हमने किया है तो अपनी चावल की क्वालिटी के हिसाब से हमने इसमें आठ कप पानी का इस्तेमाल किया है। गर्म पानी हमने डालना है। अब हमने चावल में नमक डाल देना। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखें, क्योंकि सॉस में भी नमक था और मैगी क्यूब में भी। हमने दो टीस्पून नमक डाला है। लेवल में करके आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखें और पानी को हमने बहुत ज़्यादा हॉट गर्म करके नहीं डालना है। हल्का सा पानी गर्म हो जाए तो आप चावल में डाल दें, ठंडे पानी का इस्तेमाल नहीं करिएगा। अब हमने चावल को तेज़ आंच पे पानी सुखा लिया चावल का। अब तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से एक बार मिक्स कर लेना, हल्के हाथों से चावल का दाना टूटने ना पाए। अब गैस की आंच को धीमा करके हमें इसे दम पे देना है 12 से 15 मिनट के लिए, जब तक चावल पक नहीं जाते। गैस की आंच को आप एकदम धीमा रखिएगा। अब हमने इसे 12 मिनट के लिए दम दिया है। अब चावल को चेक कर लेना है। 12 मिनट में ही हमारे चावल अच्छी तरीके से गल चुके थे। चावल की क्वालिटी पे भी डिपेंड होता है, आप अपनी चावल की क्वालिटी के हिसाब से पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमने बासमती चावल का इस्तेमाल किया था तो हमने चार कप चावल में आठ कप पानी का इस्तेमाल किया मेजरिंग कप से। जिस कप से हमने चावल नापा है उसी कप से हमने दो गुना पानी लेना है। अगर नया चावल है तो पानी कम लगेगा, इस बात का ख्याल रखिएगा। अब मज़ेदार सा pulao बनके तैयार है। मुश्किल से तीस मिनट भी नहीं लगते इस pulao को बनाने में और इतने मज़े के बनते कि आप बनाएंगे तो इंशाअल्लाह बच्चे से बड़े सबको पसंद आएंगे। बच्चों को आप इसे टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बहुत ही मज़े का बनता है। अगर घर में दावत है या पार्टी है और घर में और सब एक्स्ट्रा स्टार्टर और सब चीज़ें बनी हैं तो आप इस हल्के फुल्के pulao को बना के मेहमानों को सर्व करें, बहुत ही मज़े के बनते हैं। ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो नीचे दिए हुए लाइक का बटन दबाना ना भूलें और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया, हर आसान रेसिपी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो भी पकाएं दिल से पकाएं, प्यार से घर वालों को खिलाएं। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ इंशाअल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।